एक matrix ए दे रखा है जिसका साइज है फाइव बाई सिक्स, इसकी जो rank है वो यहाँ पर फोर दे रखी है। आपसे पूछा गया है कि कौन से स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है। तो rank का मीनिंग क्या है कि इसमें फोर पाइवट एलिमेंट होंगे, यानी कि अगर कोई matrix है उसमें फोर पाइवट एलिमेंट होंगे। जो पाइवट एलिमेंट होते हैं वो रो में भी एक होता है और कॉलम में भी एक होता है। इस तरह से फोर लीनियरली इंडिपेंडेंट रोज और कॉलम्स होंगे। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट होगा, लेकिन ऑप्शन बी में यहाँ पर कहा है फाइव लीनियरली इंडिपेंडेंट कॉलम्स, ये रॉन्ग हो जाता है। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं ए का जो साइज है वो फाइव बाई सिक्स है। तो सबसे पहले ए जो है वो फाइव बाई सिक्स है, इसका जो ट्रांसपोज होगा ए ट्रांसपोज, उसका साइज होगा सिक्स बाई फाइव। तो यहाँ पर प्रोडक्ट पॉसिबल होगा और एक जो आएगी वो फाइव बाई फाइव आएगी। अब हमें ये देखना है कि हाँ ये matrix आपका इन्वर्टिबल है या नहीं है। तो आप देख सकते हैं कि ये matrix इन्वर्टिबल नहीं होगा, क्योंकि हम जानते हैं ए की जो rank है, ए की जो rank है वो फोर है, यानी कि उसमें एटलीस्ट वन जीरो रो होगी और जीरो रोज जो करेगी प्रोडक्ट को उसमें वो कम से कम एक जीरो रो या कॉलम जनरेट कर देगी, जिससे rank हमेशा फुल matrix से कम रहेगी, तो वो इन्वर्टिबल नहीं होगा। ऑप्शन सी भी डिस्कार्ड और इसी तरह ऑप्शन डी भी। सबसे पहले तो इसको डिफाइन भी देख सकते हैं कि ए ट्रांसपोज जो होगा वो सिक्स बाई फाइव और ए की जो ए का जो साइज है फाइव बाई सिक्स ये होगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर जो प्रोडक्ट matrix आएगा वो सिक्स बाई सिक्स साइज का आएगा और जब मल्टीप्लाई कराएंगे तो क्योंकि ए से मल्टीप्लाई कराया जा रहा है उसमें एटलीस्ट वन जीरो रोज है, तो हमें जो यहाँ पर सिक्स बाई सिक्स में मिलेगा matrix उसमें एटलीस्ट वन जीरो रो होगी, rank कभी भी फुल नहीं होगी।